यूद्या में आप सब जानते हैं लाममंदीर भन रहा है उसका बहुत सारे बरास का dabei काम हमारे नशीब में हुआ है मेरी फैक्टरी में बन रहा है उसका एक मेन द्वजडद है में तो द्वजडद है तो अस सास्तर के हिसाब से यह द्वजडंड हम लोग जो बना रहा है पिछले 81 साल से बना रहा है और उसमें बहुत सारी चीज हम लोग ध्यान रखते हैं द्वजडंड एक एक प्रकार का एक एंटेना है जो ब्रह्मबान से पूरा ये तरंग जो है वो द्वजडंड के थुरू बगवान के नीचे अंदर गर्वगुरू में एंटर होता है और यहां से हम लोग को उजजा मिलती है तो द्वजडंड बनाने में बहुत सारी चीजे ध्यान में रखनी पड़ती है एक तो ये अपना जो मंदीर है जिस स्री राम जी का मंदीर जो बन रहा है सास्रा के हिसाब से वह एक तो कॉंट ले फेरस मेटल यूज नहीं होता है यह जो द्वजड नहीं 44 फीट लॉंग है और उसका जो डाया है वह 9.5 इंच है और उसका वाल थिकने से 1 इंच इस सेल्फ यूज है हम लोग पिछले 81 यस से जो बना रहे है वह कम लेंद को इसाब से 25 फूट का बनाए था आज तक का बड बड़ा सा बड़ा जो बनाया है वो 450 kg का बनाया है उसके कमपैरेजन में यह जो द्वजड नहीं है उसका वेट है 5500 किलो तो एक बहुत ही यूणिक पीस है उसको बनाने में उसका रो मैटेरियल हमें जो सिलेक करना था वो उसका तो बहुत सारा हमें हमारा जो experience था वो हमें बहुत ही काम आ गया आज तक का और यह हमने जो बहुत ही जो unique piece बनाया है उसके वो तो उनकी कुरुपा है बगवान राम जी की उसका material भी हमें मिल गया बनाना पड़ा कुछ नो कुछ जुगार करना पड़ा और सास्त्र के हिसाब से यह जो द्वजदन बनाया है तो वो तो उनकी कुरुपा थी तभी बन गया है उसके उनके साथ में के द्वजदन के साथ साथ भगवान स्री राम के यह मंदिर में जो द क見て Lear ला रोआ उसका खैमिर उस Bak 팁ी भग सिच्टम उसकी लॉक इंग सिस्टम उनकी यह जो वह आता है वो हिंजींज साता है उस फ्राइस भी बौर्ड ए स्वेशल सता और शासरे के इसाब से उसका संचै लोकिंग सिच्टम बी हमने बनाया वह भी हमें भेज दिया है और स साथ साथ हमारे नसीब में एक और भी काम था पूरे राम मंदिर में ब्रास के कड़ा लगते हैं कड़ा और उसमें जुमल लगेगा फैन लगेगा कोई बल्ब लगेगा तो वो भी यूज एमाउंट में था हम लोग आज तक जो मंदिर में बनाया वो कोई मंदिर बड़ा मंदिर है तो उसमें सो पिस लगेगा तो यह मंदिर में तो हमने पांसो तीस पीस बनाए तो वो भी एक रुपा है और अपने आपको और मैं खूश हूं कि मुझे यह स्री राम मंदिर में यह यह काम करने का मुका मिला है बहुत ही महनत का काम था यह एक तो इट सेल्फ वो एजीली अवेलेबल तो था ही ने मार्केट में तो उसको भी हमने बनाया है और मेरा स्टाफ जो है वो भी बहुत कोयोपरेट किया उन्होंने मेरे फैक्टरी वाले और बहुत सारे वैंडर है उन्होंने भी कोपरेट किया और पिछले 6 माजय से छे मास से हम लोग इसका तू दर ज्रॉइंग और मेजरमेंट हम लोग यह बना रहे हैं तो उसमें पूरा का पूरा स्टाफ मेरा है जो 20 आदमी का स्टाफ है बहुत ही स्कील आदमी है वो भी हम लोग मैनत किया है और उसके बाद में जो उसके उपर जो फिनीशिंग के लिए फिनीशिंग के लिए जो जो मैनत किया है वो भी यूनिक है वो भी आप देख सकते है कि भी कितना यह बनाया हुआ है बिल्कुल यह बनाने में हमने फॉस्ट आफ हॉल तो एक हमारा जो बिजनेस है और धार्मी का बिजनेस है और धर्म के हिसाब से सिल्प सास्तर के हिसाब से यह जो मंदिर बन रहा है तो शीलप सास्त्र के हिसाब से ही यह द्वजडन बनाना चाहिए और उसी वह मेंटन करने में हम लोग बहुत ही हमारा स्कील है कि यह तो से असर के हिसाब से बनना पड़ेगा तो वही बनाया हमने क्या कहांगे कि भारत के करौडों लोगों की आस्ठा केı बिलकुल है क्योंकि mendir बनाने में मन्दीर कोई भी मंदीर है तो स्प्राश्त्त्रत के हिसाब से paradox मंदीर में एक तो भगवाण जी का मंदीर जो उनका जो मुझति है ओ वो एक मेन है उसके बाद में आता है द्वजदन और तीसरा आता है कलश वी कानोट रिम्यूव इट फॉर एवर द्वजदन, कलश और शिर्फ भगवान उनको हम रिप्लेस नहीं कर सकते कभी भी उसको खंडिद भी